ये है Vivo V27 और इसमें आपको भर भर के मिलते हैं हिडन फीचर्स और हम करने वाले हैं बहुत सारे हिडन फीचर्स एक्सप्लोर और कुछ हिडन फीचर्स ऐसे हैं जो कि आपकी बहुत ही ज्यादा काम आने वाले हैं। इस फोन में हम ऐसे हिडन फीचर्स की बात करेंगे जो कि आपके ज्यादा काफी काम आएंगे और सिक्योरिटी में है वो काफी सारे कैमरे में है वो काफी सारे फीचर्स है, सेटिंग्स में काफी कुछ हम लोग इसमें देखने वाले हैं। तो चलते हैं सीधा वीडियो पर और चलते हैं अपने सबसे पहले हिडन फीचर पर। हम बात करें सबसे पहले फीचर की तो चलना होगा हमको सेटिंग में, उसके बाद हमको जाना है लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर। आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे करना है क्लिक। उसके बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा वॉलपेपर, आपको करना है इस पे क्लिक। उसके बाद आपको मिलेगा काइनेटिक वॉलपेपर, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो, मैंने भी लगा रखा है। ये क्या चीज होता है बेसिकली, आप अगर इसको लगाओगे यहाँ पे आपको कुछ ऐसे फीचर्स मिलते हैं, अगर आप चलते हो वहां पे आपके स्टेप काउंट हो गए और जैसा जैसा स्टेप काउंट हो गए वहां पे ये जो फ्लावर है ये बड़ा होता आपको दिखाई देगा। और अगर बात करें यहाँ पे एडिटिंग, यहाँ पे आप देख सकते हो एडिट कर सकते हो, यहाँ पे दस हजार, आठ हजार, छह हजार, चार हजार, मतलब कि आप स्टेप्स लगा सकते हो। ये काफी अच्छा फीचर है और ये काफी अच्छा वॉलपेपर है काइनेटिक वाला, आप यहाँ से यूज कर सकते हो। बाकी आपको यहाँ से स्टैटिक वॉलपेपर, लाइव वॉलपेपर भी मिलता है, तो यहाँ पे आप काफी कुछ यूज कर सकते हो। चलते हैं अपने सेकंड फीचर पर। तो यहाँ पे क्या करना है, करना है पिंच और उसके बाद आपको मिलेगा यूआई कलर। ये काफी अच्छी चीज है, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे काफी कुछ देखने को मिल जाता है। सबसे पहले आपको देखने को मिलता है system and app UI colour, आपको इसको इनेबल करना है। प्रीसेट कलर को आप जैसा सेट करोगे, मैंने ग्रीन पे क्लिक कर दिया, ये हो गया है एक्टिवेट। अब देखो यहाँ पे मैं नोटिफिकेशन पे लाऊंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस पे ग्रीन, मतलब नोटिफिकेशन आइकन पे यहाँ पे ग्रीन कलर आ रहा है। अगर बात करूँ यहाँ पे नीचे वॉलपेपर कलर का, यहाँ पे आप कुछ भी चेक कर सकते हो। मैं करता हूँ इसको क्लिक, यहाँ पे मैंने कर लिया, यहाँ पे नहीं हो रहा, यहाँ पे आपको नीचे जाना है अप्लाई कलर टू आइकन्स, आपको इसको इनेबल कर देना है। उसके बाद आप जो भी कलर लगाओगे वो जो आपके ऐप्स हैं वो उस कलर में आपको देखने को मिलेंगे, जो कि काफी अच्छी चीज है। आपका फोन काफी ज्यादा कस्टमाइज होगा और इस वजह से आपका फोन काफी ज्यादा अच्छा भी लगेगा। तो चलते हैं इसके बाद हम अपने थर्ड फीचर पर। थर्ड फीचर की बात करें, ये भी आपके काफी ज्यादा काम आ सकता है। तो चलते हैं सबसे पहले सेटिंग में, उसके बाद हम यहाँ पे जाएंगे लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर, आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको देखने मिल रहा होगा ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, आपको इस पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको ये ऑन नहीं होगा, हो सकता है आपको इसको इनेबल कर लेना है, मैंने इनेबल कर लिया है। यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा ऑफ स्क्रीन स्टाइल्स, आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे जो चीज है ये बहुत ही ज्यादा कस्टमाइजेशन आप यहाँ से कर सकते हो और यहाँ पे आपको क्लॉक्स मिलेंगी बहुत ही ज्यादा, आपको ऐसे ऐसे फीचर्स मिलेंगे जो कि काफी अच्छे हैं। अगर मैं सेंसरी क्लॉक पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे आपको देख सकते हो काफी कुछ मिलता है और आपको यहाँ पे क्लॉक्स मिलेंगी, बहुत सारे चीज आपको मिलेंगे, डिजिटल क्लॉक, एनालॉग क्लॉक काफी ज्यादा आपको मिलते हैं। मतलब यहाँ पे आप अगर आते हो आप बहुत ही ज्यादा कस्टमाइजेशन अपने फोन में कर सकते हो और यहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हो बहुत कुछ जो कि आप यहाँ से चाहते हो। अगर और भी ज्यादा कस्टमाइजेशन चाहते हो तो यहाँ से आप और भी चीज डाउनलोड कर सकते हो। ये फीचर काफी ज्यादा अच्छा है और आपको यहाँ पे एक बार आके चेक करना चाहिए कि यहाँ पे क्या-क्या फीचर आपको देखने को मिलते हैं। अगला फीचर जो हमारा है इसी में है, आपको देखने को मिलेगा लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर में ही है। आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा लॉक स्क्रीन सेटिंग्स, आपको इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको आना है, नीचे लिखा होगा लॉक स्क्रीन शॉर्टकट्स। ये क्या चीज है, जब आप अपने फोन को अनलॉक करते हो या आपका फोन लॉक होता है, यहाँ पे आपको कैमरे का आइकन दिखता है लेफ्ट पे और राइट पे। अगर आप चाहते हो कि कैमरे का आइकन यहाँ से हटाना चाहते हो, क्योंकि कोई भी आता है आपके लॉक स्क्रीन पे कैमरा ऑन कर देता है, तो आप यहाँ से कर सकते हो। जैसे कि आपके राइट साइड पे कैमरा सेट है, आपको राइट शॉर्टकट पे क्लिक करना है। यहाँ से देख सकते हो, अगर मैं फोन पे क्लिक करूंगा कैमरे पे, मतलब कि आप यहाँ से सेट कर सकते हो। कैमरा है तो आप यहाँ पे फोन लगा सकते हो, वैलेट लगा सकते हो, कुछ भी यहाँ से उस चीज को हटा सकते हो। ये भी काफी काम की चीज है, आप इसको जरूर ट्राई करिए। जो अगला फीचर हमारा है इसमें वो है एम्बिएंट लाइट। आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले जाना है सेटिंग्स में, उसके बाद आपको यहाँ पे जाना है डायनेमिक इफेक्ट्स। आपको नीचे देखने को मिलेगा ये है डायनेमिक इफेक्ट्स, आपको इस पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको मिलेगा एम्बिएंट लाइट इफेक्ट, आपको इस पे क्लिक कर देना है। एम्बिएंट लाइट पे आप जैसे ही आओगे आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा म्यूजिक और इनकमिंग कॉल, काफी ज्यादा फीचर्स मिलते हैं। अगर मैं बात करूं म्यूजिक की, अगर आप म्यूजिक बजाते हो और स्क्रीन को कर देते हो ऑफ, तो क्या होगा, यहाँ पे आपके फोन के एजेस पे वो लाइट, एम्बिएंट लाइट जलेगी, जो कि आपके फोन को बहुत ही प्रीमियम लुक देगी। और काफी कुछ यहाँ से और कर सकते हो आप, यहाँ से म्यूजिक ऐप देख सकते हो, यहाँ पे इसको इनेबल करना बिल्कुल भी नहीं भूलना। अगर बात करें और सारी चीज, म्यूजिक लाइट इफेक्ट आप देख सकते हो, यहाँ से बहुत सारी लाइट्स आप यहाँ से भी सेट कर सकते हो, ये भी काफी अच्छी चीज है। अगर हम बात करें light effect for incoming calls, आपको इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे आपकी कॉल आती है, आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, आप जो चाहो यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। आपकी कॉल आएगी तो आपके फोन के स्क्रीन के एज पर ऐसी लाइट कुछ देखने को मिलेगी। अगर मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरह की लाइटिंग आपको देखने को मिलेगी, जो कि काफी अच्छी लगती है। बाकी आपके फोन में और भी ज्यादा इसमें फीचर्स है, तो काफी अच्छा है, अगर आप यूज करना चाहते हो तो कर सकते हो। अगले फीचर की अगर हम बात करें, जैसे कि आप अपने होम स्क्रीन पे कुछ ऐप्स रखते हो, वो इधर उधर हो जाते हैं, आप कस्टमाइज करना चाहते हो उसको काफी अच्छे से, तो क्या करना है, आपको यहाँ पे सिर्फ करना है पिंच आउट, मैंने कर दिया, फोन को करना है शेक, और यहाँ पे देख सकते हो फोन शेक हुआ और यहाँ पे ये सारे ऐप्स कस्टमाइज हो गए। मतलब कि आप देख सकते हो फ्लैश लाइट भी मेरी ऑन हो गई है, इसको मैंने सेट कर रखा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सारे ऐप्स कस्टमाइज हो चुके हैं शेक करने से फोन के। ये भी काफी सही चीज है जो कि आपको पता होना चाहिए। आपको इसमें ईयर कस्टमाइजेशन मिलता है, मैं दिखाता हूँ, चलता हूँ सेटिंग्स में, यहाँ पे सिर्फ आपको सर्च करना है। जैसे ही यहाँ मैं करता हूँ ईयर कस्टमाइजेशन, तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक फीचर आ गया है, इस पे क्लिक करना है। ये क्या चीज है, बेसिकली अगर आप फोन वगैरह करते हो, म्यूजिक सुनते हो, आपको ऐसा लगता है, आपको फील होता है कि इसका स्पीकर कम है या आपको इसकी ऑडियो ज्यादा सुनाई नहीं दे रही है, तो इसको यहाँ से आप इनेबल कर सकते हो। अगर आप अंडर थर्टी हो तो ये यूज कर सकते हो। बाकी आपके हिसाब से आपको जैसा सही लगे आप यहाँ से इसको यूज कर सकते हो। और जितना ज्यादा आप अबव सिक्सटी ईयर ओल्ड अगर करोगे, ईयर ओल्ड करोगे, तो आपको उतना ही ज्यादा ऑडियो या म्यूजिक सुनाई देगा। तो ये भी फीचर है, आप इसको यूज कर सकते हो। अगला फीचर की बात करें तो आपको इसमें फेस ब्यूटी का ऑप्शन मिलता है। मैं क्या करता हूँ, चलता हूँ सबसे पहले सेटिंग्स में, उसके बाद यहाँ पे मैं सर्च करूंगा फेस ब्यूटी। यहाँ पे मैं जैसे सर्च करूंगा फेस ब्यूटी, आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा face beauty for video call, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आप इसको इनेबल जरूर कर लेना है, क्योंकि अगर आप वीडियो कॉल करते हो वहां पे वो बिल्कुल रॉ वीडियो दिखाता है और हो सकता है कभी-कभी लाइटिंग सिचुएशन में आपका फेस सही ना आए, इसलिए इसको इनेबल करना काफी जरूरी होता है। मोर ऐप्स में आते हैं, यहाँ पे आपको काफी सारे और जो ऐप्स हैं उस पर सपोर्टेड है, वो उसकी लिस्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। तो आपको इनको बिल्कुल इनेबल कर लेना है, ये सेटिंग को आपको इनेबल करके ही रखना है। अगला फीचर आपके बहुत ही ज्यादा काम आने वाला है। अगर आप कॉल्स करते हो, रिकॉर्डिंग करना चाहते हो, कॉल रिकॉर्डिंग, और वहां पे आप अगर गूगल डायलर यूज करोगे तो वहां पे वो रिकॉर्ड नहीं करने देता है, वो सामने बता देता है कि रिकॉर्ड हो रहा है। क्या करना है आपको इसमें कर सकते हो बिना किसी भी दिक्कत के। आपको जाना है सेटिंग्स में, उसके बाद यहाँ पे आपको जाना है एप्स में। एप्स आपको दिखेगा, इसमें गए, उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे आपको सबसे नीचे दिखेगा enable alternate phone and contact, आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ ये ऑफ होगा, आपको करना है इसको इनेबल। अब क्या होगा, यहाँ पे कर देना है ओके, यहाँ पे करना है सेट नाउ, और यहाँ से आप देख सकते हो कि अब आप फोन करोगे आप, तो अगर आप रिकॉर्डिंग करना चाहते हो, रिकॉर्डिंग करोगे, वहां पे सामने वाले को पता ही नहीं चलेगा कि आपकी कॉल रिकॉर्ड की जा रही है, मतलब कि आप रिकॉर्ड कर रहे हो। ये फीचर बहुत ही ज्यादा जरूरी है और आपको इसको बिल्कुल सेट करके रखना है और इसको इनेबल करके रखना है। जो फीचर हमारा लास्ट फीचर होने वाला है वो बहुत ही ज्यादा फीचर वाला है, मतलब कि उसमें इतने सारे कस्टमाइजेशन है कि आपको दिखाता हूँ। चलता हूँ सेटिंग्स में, यहाँ पे आपको जाना है डायनेमिक इफेक्ट्स में, आपको यहाँ पे गए। अब इसमें आपको बहुत सारे फीचर्स देखने को मिलते हैं। अगर अब मैं पहले बात करूँ एनहेंस डायनेमिक इफेक्ट, आपको इस पर क्लिक करना है, यहाँ पे आपको काफी सारे फीचर्स मिलते हैं, मतलब कि, और यहाँ पे आपको एम्बिएंट लाइट जो भी मैंने बताया वो है, फिंगरप्रिंट आइकन एनिमेशन, आपको इसमें फिंगरप्रिंट के एनिमेशन मिलते हैं जो कि काफी अच्छे अच्छे आप सेट कर सकते हो। यहाँ पे आपको फेस वाला मिलता है, बहुत सारा फेस लॉक जो आप करते हो उसका मिलता है, मतलब कि यहाँ पे आपको काफी मिलता है। चार्जिंग का अगर दिखाऊं, चार्जिंग आप करते हो, आपको कुछ इस तरह के इसमें एनिमेशन देखने को मिलेंगे जो कि आपके फोन को बहुत ज्यादा प्रीमियम बनाएंगे। यूएसबी वाला है, अगर आप यूएसबी कनेक्ट करते हो यहाँ पे आपको तुरंत इस तरह के एनिमेशन देखने को मिलेंगे। तो ये काफी अच्छी चीज है और इसमें बहुत सारे फीचर्स और हैं, आप इसको पूरा जाके एक्सप्लोर कर सकते हो और काफी सही फीचर्स आपको मिलते हैं। बाकी वीडियो आपको कैसा लगा है, अगर चैनल अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कमेंट कर सकते हो। तो फिर गाइस मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो के साथ। और ये फीचर जो मैंने आपको बताया है Vivo V27 के, ये काफी ज्यादा काम आ सकते हैं आपके अगर आप Vivo V27 use करते हो। फोन काफी अच्छा है और इसमें काफी अच्छे फीचर्स मिलते हैं। तो मिलते हैं किसी और नेक्स्ट एक्साइटिंग वीडियो के साथ।